YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर रविवार को करनाल के दौरे पर रहे और इसी दौरान उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और कहा कि कांग्रेस स्वामीनाथन के बारे में ये कहती है ये रिपोर्ट लागू होनी चाहिए, लेकिन ये रिपोर्ट भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समय की है। उन्होंने अपने समय में कुछ नहीं किया, ये भी मनोहर लाल ने कहा। साथ ही सीएम खट्टर ने ये भी कहा है कि हमने किसानों के हक में कई योजनाओं को शुरू किया और वहीं एसवाईएल को लेकर भी इनेलो पर भी मुख्यमंत्री ने निशाना साधा और तमाम ऐसी बातें कही जो जरूर इनेलो के नेताओं को चुभेगी। तो जमकर बरसे हैं विपक्षी पार्टियों पर सीएम मनोहर लाल। करनाल के दौरे पर वो थे, जनता से संवाद करते करते उन्होंने साथ ही पत्रकारों से बातचीत के दौरान विपक्ष पर जमकर जुबानी प्रहार किया है। स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लेकर लगातार जो है सरकार को घेरने की कोशिश में कांग्रेस पार्टी रहती है, किसानों के हित की बात करती है कांग्रेस पार्टी, साथ ही ये भी आरोप लगाती है कि किसानों की अनदेखी बीजेपी सरकार कर रही है, तो उसी का करारा जवाब दिया है सीएम ने। ये तक कहा कि आप भी सत्ता में रहे, आपने स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को उस समय लागू नहीं किया, जबकि हम तो उसी रिपोर्ट की कुछ जो बातें हैं वो आज लागू कर चुके हैं और भविष्य में भी कुछ बातें लागू करने की ओर जा रहे हैं, जिसमें जो फसलों का दाम है वो दोगुना करने के लिए और जो आय हैं किसानों की वो भी दोगुना करने की बातें बीजेपी पार्टी के द्वारा और उनके बड़े नेताओं के द्वारा कही जाती है। साथ ही इनेलो पर भी जमकर बरसे हैं मुख्यमंत्री मनोहर लाल। एसवाईएल पर जिस तरह से इनेलो पार्टी जेल भरो आंदोलन चला रही है उस पर भी उन्होंने सवाल उठाए हैं और करारा जवाब दिया है एसवाईएल को लेकर करनाल में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने।